आपने अधिकतर तीन पईयों वाले गाड़ी अपाईट लोगों के पास देखी होंगी वो बंती भी उन लोगों के लिए हैं पर क्या आपने सामानी आदमी को तीन पईयों वाले स्कूरर चलाते देखा है नहीं देखा होगा इसी बीच आज हम दिखाने वाले हैं तीन पईयों वाले इलेक्टिक स्कूरर जिसे सामानी आदमी के लिए बनाया गया है इसी को चलते हैं चीन की ब्रान FST ने अपनी घरेलू मार्केर में सबसे सस्ती इलेक्टिक थ्रीविल नोच की है कपनी ने इसे CL2 कोड नाम दिया है य यानि कि ड्राइव करते समय चालक के गिनने का खत्रा बिल्कुल नहीं होगा इतना ही नहीं यादि आप खुदी से धक्का देते हैं तो भी यह गिरेगा नहीं एफेस्टी थ्रीविल एक्सो पचास केजी का मेक्जीम अमलोड उठा सकती है इस इलेक्रिक स्कूलर के फ्रंट में इमार्क हेडलाइट्स, टर्न इंडिकेटर और येर मेरेडी टेल लाइट दी गई है एफेस्टी थ्रीविल बिना बेटरे के 87 केजी बेट के साथ आती है एफेस्टी थ्रीविल के फ्रंट वर येर में डिस्प्रेक दिये गे हैं, इसमूथ रैडिंग के लिए इसमें ट्वेलेविच के वियर एजेस्टन स्ट्यूबलेश टैर दिये गे हैं, कमरी ने कहा है कि एक फूट डिलेवरी भीकल है, जिसमें पीछे बोक्स लगाया गया है, जिसमें गर्म या ठंडी चीज़े सरु कर सकते हो, इस इलेक्टिक स्कूर में बोक्स रिमूओ करके आप कारगो में भी यूज़ कर सकते हो, ये एक यूनिक इलेक्टिक स्कूटर है, जिसमें पीछे के दोनों टैर को एक साथ जोला गया है, जो अपना आप में यूनिक एसा एलेक्रिक थी विल आज तक नहीं देखा होगा कलर ओप्शन की बात करें तो ये स्कुरे ब्लेक ब्लू, रेड वाइट और यलो जैसे तिन रंगों में अवेलेबल है पावर वो डी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस एलेक्रिक स्कुरे में 3000 ओट की ब्रेश डीसी मोटर दी गई है जो 120 एनेम का टोर्क जनरेट करती है इसकी मोटर को पावर देने के लिए 72 वोल्ट फिफ्टी एस की रिमोबल लिथेमाइन बेटरी दी गई है जिसे एक बार फिल चार्ज करके 120 किलोमेड़ तक 900 बराइड ले सकते हो इसकी बेटरी को चार्ज करने में 6-8 घंटे का समय लगता है इसमें मेक्जिमम क्लाइमिंग डिस्टेंस 2 किलोमेटर है FST 3-wheel स्कुरर को 75 किलोमेड़ पर वर की 220 फिर से चला सकते हो कीमत की बात करें तो इस इलेक्टिक स्कुरर को 95,000 रुपीज में खरी सकते हो तो दोस्तों ये थी यूनिक इलेक्टिक 3-wheeler वीडियो पर सनाई हो तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल सुपरकार इंडिया को सबस्राइब नहीं किया प्लीज सबस्राइब कि लीजिए टेक केर बाई